सो हेलो एवरीवन, तो आज हम लोग देखने वाले हैं इस वीडियो में SSC STENO जो 2024 का एग्जाम होगा अक्टूबर के टाइम पे, अगस्त के टाइम पे नोटिफिकेशन आएगा, तो उसके GK की स्ट्रैटेजी देखने वाले हैं कि कैसे आप आसानी से 30 प्लस, इतनी भी आसानी से नहीं आते 30 प्लस, लेकिन हाँ 30 प्लस अचीवेबल है बिकॉज अभी जो SSC STENO का रिजल्ट निकला 2023 का, उसमें काफ़ी सारे स्टूडेंट हैं जिन्होंने 30 प्लस मारा है। कल उनसे मिलवाऊंगा भी आपको टेलीग्राम पे जो लाइव होगा उसमें 35 भी आए हैं, 36 भी आए हैं, तो इस तरह के भी मार्क्स आए हैं लोगों के। एंड इट इज़ ठीक है, 35 प्लस मैं नहीं बोल रहा हूँ, लेकिन 30 plus yes it is achievable और वो आप कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं, बहुत लंबा वीडियो नहीं रहेगा, छोटा सा ही रहेगा, ठीक है। दो तीन आपको सोर्सेज बताऊंगा और में से आप कोई भी एक पिक कर लीजिएगा अपनी नीड के अकॉर्डिंग, और वहाँ से आपका आराम से अगर आप शिद्दत के साथ ये सारी चीज़ें करते हैं तो 30 प्लस आएगा, बिकॉज जैसे मैंने बताया अभी रिजल्ट आया और मैंने शेयर भी किया इसी वजह से, ठीक है। क्योंकि SSC STENO के काफ़ी सारे स्टूडेंट हैं मैं जानता हूँ, लेकिन मेन तो मुझे पता है सीजीएल के स्टूडेंट हैं यहाँ पे, सीएचएसएल के हैं, ठीक है, सीपीओ के हैं, लेकिन स्टेनो वा, वालों को जो जितना मुझे पता है <laughs> कि वही सेकेंडरी तौर का दर्जा दिया जाता है कि मतलब इंपॉर्टेंट नहीं, और जानबूझ के इसलिए मैंने सीजीएल के जब रिजल्ट आया, ठीक है, उसका भी मैंने शेयर किया था, लेकिन उसमें काफ़ी उसमें भी काफ़ी टॉप रैंक्स आई, लेकिन मैंने ऐसे ज़्यादा शेयर नहीं किया था ऐसे कुछ कम्युनिटी पोस्ट यूट्यूब पे, लेकिन जानबूझ के मैंने स्टेनो का किया है <laughs> इसीलिए, बिकॉज स्टेनो में भी ऑल इंडिया रैंक 19, 54, 57 इस तरह से काफ़ी सारे ऐसे स्टूडेंट हैं, और इसी ऐसे मैं एक लाइव सेशन भी ऑर्गेनाइज़ कर रहा हूँ टेलीग्राम पे, इसीलिए बिकॉज स्टेनो के लिए उतना गाइडेंस नहीं है और मेहनत इसमें भी होती है, बट हाँ ये होता है कि स्टेनो में आप अगर GK पे भी आते हैं, स्ट्रैटेजी पे भी आते हैं, लेकिन स्टेनो का ये होता है कि अगर आपने शॉर्ट हैंड कर लिया, और आप इसमें ये इंपॉर्टेंट रहता है स्टेनो में कि आप एक डायरेक्शन में, क्योंकि मैंने काफ़ी इंटरेक्ट भी किया आज जो स्टेनो के टॉपर्स थे उनके साथ, तो कल हम लोगों का तो लाइव रहेगा ही टेलीग्राम पे संडे को, यानी 9 पी एम पे। तो अगर आप फोकस्ड वे में प्रिपरेशन करते हो स्टेनो की, यानी कि बिना डिस्ट्रैक्ट हुए, तो हाँ आसान है सीजीएल या फिर बाकी एग्ज़ाम से। और हाँ ये भी है कि आप मतलब उस पोस्ट पे जाते हो जितना कि आपको सीजीएल के थ्रू मिलेगा, हो सकता है कि आप उतना ही रगड़ते जितना सीजीएल में रगड़ेंगे। मैं ये नहीं बोलूँ कि <laughs> कोई ख़राब है कोई अच्छा, मैं बता रहा हूँ कि जो स्टेनो की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो बहुत ज़्यादा आपको डिस्ट्रैक्ट होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मैंने जो जितने ज़्यादातर लोगों को देखा है स्टेनो का जो एग्ज़ाम निकालते हुए तीसरा अटैम्प्ट चौथा अटैम्प्ट, लेकिन वो लगे रहे, क्योंकि कई बार होता है कि भाई स्टेनो में शॉर्ट हैंड में उतना नहीं आ पाया या फिर कुछ बहुत ही मार्जिन से मिस कर दिया। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि आपको एक पंचवर्षीय योजना बनानी है, आपको अगला एग्जाम, अगला जो एग्जाम उसको ही फाइनल अटेम्प्ट मान के प्रिपरेशन करनी है। वो कैसे करनी है, देखो सारी चीज़ों को तो मैं लेके गाइड नहीं कर सकता हूँ because I am not qualified to do so, because ठीक है, क्योंकि मैंने शॉर्ट हैंड नहीं सीखी है, मैंने स्टेनो के लिए प्रिपेयर नहीं किया है साथ में कि मैं स्टेनो कर रहा हूँ और वो तो हाँ, बट मैं GK के लिए I am I think I am qualified, तो इसीलिए मैं GK का सिर्फ आपको यहाँ पे स्ट्रैटेजी बताने वाला हूँ। एंड बाकी चीज़ों के रिगार्डिंग, चाहे बाकी सब्जेक्ट्स हों या फिर जैसे शॉर्ट हैंड हो, तो आप कल टेलीग्राम पे जो लाइव होगा 9 पी एम पे, तो वहाँ पे आप पूछ सकते हैं टॉपर्स से, ठीक है, कैसे उन्होंने प्रिपरेशन को मैनेज किया। तो उसके रिगार्डिंग आप प्लीज़ हो सके तो मैंने जो कम्युनिटी पोस्ट भी किया था तो उसमें आप उसमें कमेंट में लिख देना जो आपके आप डाउट्स हों, या फिर इस वीडियो में भी आप कमेंट में लिख देना। तो थोड़ा सा क्या है ना कि वही हम लोग पहले लिस्ट कर लेंगे और उसी हिसाब से पहले वहीं से कॉन्वर्सेशन स्टार्ट करेंगे। बाकी आप लाइव पूछ सकते हैं, लेकिन वही है ना कि बहुत सारे स्टूडेंट होंगे लाइव में, तो सारे लोग तो नहीं पूछ सकते हैं लाइव में, लेकिन हाँ ये है कि आपका डाउट जो है केटर हो जाएगा अगर हाँ कंसिडरेबल रहेगा तो, तो आप वहाँ पर आप लिख सकते हैं। तो चलिए अभी आ जाते हैं जीके की स्ट्रैटेजी में। और मुझे पता है बहुत सारे यहाँ पे एसएससी जूनियर इंजीनियर के भी स्टूडेंट हैं, जेई के भी हैं, तो मतलब क्यों होता ही है ना कि थोड़े से कम स्टूडेंट रहते हैं सीजीएल और सीपीओ इन सब के एग्जाम के कंपैरिजन में, तो इस वजह से थोड़ा सा सेकेंडरी टाइप वो दर्जा मिलता है। लेकिन वही जैसे मैंने बताया कि आप सेम लेवल पे जाते हैं, सेम चीज़ें, जैसे कि स्टेनो के साथ में, जैसे स्टेनो के साथ अगर आप एग्ज़ाम क्लियर करते हो, ठीक है, तो आप पर्सनल असिस्टेंट बनते हो, ठीक है। तो अगर आपको जो हाई ऑफिसर्स होते हैं, जैसे आईएएस हो गया या फिर आईआरएस ऑफिसर्स हो गए, तो उनके उनके थ्रू अगर आपको मिलना है तो आपको सबसे पहले जो एक तरह से बीच में हैं आप, तो पीए ही होते हैं, पर्सनल असिस्टेंट ही होते हैं। तो एज सच कहीं से भी इस तरह से आपको कंसिडर नहीं करना है कि भाई सेकेंडरी है, ठीक है। बहुत बढ़िया जॉब है, जैसे कि सीजीएल के थ्रू वैसे इसमें भी है, ठीक है, और वो आप में से काफ़ी लोगों को पता भी होगा। तो बस ये है कि आप फोकस यहाँ पे स्टेनो में ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप फोकस के साथ लगे हैं तो लगे रहिए फिर कायदे के साथ, और जो भी स्टेनो को जो और भी एग्जाम्स आते हैं तो उनको भी देते रहिए। अब आते हैं जीके के स्ट्रैटेजी, जो मैंने जो मैंने ये मैं अपने हिसाब से नहीं बोल रहा हूँ कि ये मैंने करवाया तो इसलिए मैं वो कर रहा हूँ, बाकी आप कल टॉपर से भी पूछ लीजिएगा। और जो मैंने उनसे पूछा कि आपको क्या सबसे ज़्यादा चीज़ जो है वो हेल्प करी, ठीक है, तो pyq series जो रन कर रही है, जो कि आपने सुना भी होगा हो सकता है, ठीक है, सीजीएल के टॉपर्स ने भी यही सेम चीज़ रिकमेंड, मतलब यही चीज़ सेम चीज़ फॉलो की थी जितने से मेरी बात हुई ये, और उन्होंने निट्टो फॉलो किया था। निट्टो आपको फॉलो करने की ज़रूरत नहीं, जो स्टेनो के स्टूडेंट हैं। ये pyq series free है यूट्यूब पर, हमेशा फ्री ही रहेगी, ठीक है। पार्ट वन मैंने स्टार्ट किया था सीजीएल प्री के लिए, फिर पार्ट टू मैंने स्टार्ट किया था सीजीएल मेंस और स्टेनो एग्जाम के लिए, जो 2023 का एग्जाम हुआ था स्टेनो और सीपीओ के लिए मैंने स्टार्ट किया था, और आ, मतलब उसने अपना रंग दिखाया, ठीक है, तो वो इससे आप फॉलो कर सकते हैं। अभी पार्ट थ्री स्टार्ट हो चुकी है, तो सर पार्ट वन पार्ट टू नहीं किया तो वहाँ से स्टार्ट करना पड़ेगा, ऐसा कुछ नहीं है। बस ये है कि जो भी आप सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं, चाहे पार्ट वन चाहे पार्ट टू चाहे पार्ट थ्री, तो उसको एकदम लेक्चर वन से स्टार्ट करें, बीच से कभी मत करें कि लेक्चर वन नहीं लेक्चर थ्री से कर रहे हैं, टेन से कर रहे हैं, या फिर लेक्चर वन कर लिया उसके बाद लेक्चर फोर देख रहे हैं। ऑर्डर में एकदम चलना है आपको, ठीक है, वो आपको समझ में आ जाएगा जब आप स्टार्ट करेंगे कि क्यों ऑर्डर में चलना है, क्लियर। तो ये अब बात आती है कि सर पार्ट वन पिकअप करें, part two part three, part three पे पिकअप करिए ना, क्यों? क्योंकि अभी मैं करवा रहा हूँ तो थोड़ा सा आपको ये भी रहेगा कि एंगेजिव भी लगेगा। बाकी तो ऐसे कोई डिफरेंस नहीं, मेरा कोशिश ये मतलब यहाँ पे हम लोग किस तरह से चीज़ें करते हैं जिन लोगों को नहीं पता मैं बता देता हूँ, नहीं तो आप वीडियो एक बार जाके देख लेना, प्लेलिस्ट बनी हुई है कि यहाँ पे हम डेली बेसिस पे ट्वेंटी क्वेश्चन ले रहे हैं, बीस क्वेश्चन ले रहे हैं। अभी तो आपके एग्जाम के लिए बहुत टाइम है, ठीक है। तो ये किसको करना है अभी मैं उस पर भी थोड़ा सा ध्यान से सुन लेना, किसको क्या करना है ये भी सोच, क्योंकि जैसे मैं बताया दो तीन मैं आपको सोर्स बताने वाला हूँ, उसमें से आप पिकअप कर लीजिएगा। तो बीस क्वेश्चंस जो हैं आप यहाँ पे हम लोग करते हैं और उनको एकदम एक घंटे में कवर करते हैं, ठीक है। सुनने में लगता है बीस क्वेश्चन एक घंटा लगता है, हाँ, जब आप देखेंगे कि किस तरह से हम लोग कवर करते हैं तो आप समझ जाएंगे। तो वहाँ पर मेरा जो पर्पज़ रहता है वो ये है कि भाई हम लोग सारी चीज़ें होलिस्टिक कवरेज करके चलें, यानी सो that कि आपका जो पीछे पड़ा है उसका रिविजन भी होता रहे साथ साथ। तो मेरा ये पर्पज़ रहता है कि आपको साथ साथ उन लेक्चर्स में आपको रिवाइज भी करवा दूँ, सो that आपको जीके में फिर कुछ और करने की ज़रूरत ना पड़े, कि मतलब आपका जो डेली का जीके का जो कोटा है वो इससे कंप्लीट होता रहे। और लेक्चर्स भी कितने आते हैं, चार पाँच वीक में लेक्चर्स आते हैं, ऐसा नहीं कि सातों दिन लेक्चर्स रहते हैं। आपको करना क्या, जैसे फॉर एग्जांपल चार या पाँच जो भी लेक्चर्स हुए हैं उस वीक में, उनको जो बाकी के दो दिन है उसमें आपको रिवाइज करना है, ख़त्म। और क्विज़ अटेम्प्ट कर लेना, अगर क्विज़ आप अगर बैच में, बैच इन द सेंस की ये है कि भाई इसके सब ये जो पीपीटी वगैरह होती है सब फ्री में ही Parmar SSC टेलीग्राम पे, जहाँ पे आपकी डेली क्विजेज होती हैं। और इसको भी मैं मेंशन करना चाहूँगा कि जो Parmar SSC टेलीग्राम पे जो डेली क्विजेज होती हैं मॉर्निंग के टाइम पे, उनको भी बस आप देते रहें, बहुत ज़्यादा आपको टाइम नहीं लगेगा उसमें भी रफली बहुत ज़्यादा आप क्वेश्चंस नहीं होते, पंद्रह से बीस क्वेश्चंस होते हैं, बस उनको आप डेली बेसिस पे आपको अटेम्प्ट करते रहना है, ठीक है। आप एक बार इसकी हैबिट बना लीजिए, आपकी जब हैबिट बन जाएगी तो अपने आप अटेम्प्ट करेंगे, किसी की मोटिवेशन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको। लेकिन ये जो आपकी हैबिट है, अगर आपने एग्जाम तक फॉर्म कर ली, यकीन मानिए बहुत बहुत हेल्प करेगी, सच्ची में बहुत हेल्प करेगी आपको, क्योंकि यहाँ पर उस तरह के क्वेश्चंस नहीं डाले जाते कि भारत का पहला प्रधानमंत्री इस तरह से, यहाँ पे जो रिलेवेंट जो एसएससी के पीवाईक्यूज़ हैं वही डाले जाते हैं। और ये अगर आप ये दोनों चीज़ें करते रहते हो तो आपको कुछ और करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन ये किसको करना है, ये मेनली उन लोगों को करना है। अभी चलो मैं दूसरा सोर्स बताता हूँ, तब मैं डिफरेंस बता दूंगा किसको क्या करना है, ठीक है। तो ये एक सोर्स है जिसको आप फॉलो कर सकते हैं, इसको मोस्टली टॉपर्स ने फॉलो किया है। कल भी जब मैं इंटरेक्शन करूँगा तो आप उनसे भी पूछ लीजिएगा, वही सेम चीज़ें बोलेंगे, ठीक है। तो ये आप फॉलो कर सकते हैं, लेकिन इसके अच्छे से नोट्स बनाइएगा। तो पेड क्या है फिर जो मैं अभी डिस्कस कर रहा था, तो पेड कुछ नहीं है, जैसे कि अगर आपको हैंड रिटन नोट्स चाहिए, आप खुद से नहीं बना सकते हैं, वो है सब्सक्रिप्शन बेसिस पे पेड है। बाकी तो सब कुछ फ्री और हमेशा फ्री ही रहेगा ये जो सीरीज़ है, ठीक है। और वो ऑप्शनल है, मैं आपको ये एडवाइस नहीं करूँगा जाके तुरंत मतलब ऐसे कुछ उसमें एनरोल कर लो, आप पहले खुद से नोट्स बनाओ, ठीक है। वो आप देखो कि अगर आपको कंफर्टेबल हो कि खुद के नोट्स के साथ ही लास्ट टाइम भी जब एग्जाम आएगा तो कौन से नोट्स से आप आसानी से रिवाइज कर सकते हो बहुत तेज़ी के साथ, वो प्रेफर करो। अगर आपको लगता है कि मैं दूसरे नोट्स से रिवाइज नहीं होगा तो डू नॉट प्रेफर इट, खुद के फिर नोट्स बनाओ। वो मेनली टारगेट ये है कि जिन लोगों के पास कम टाइम है, क्योंकि कुछ लोगों के पास होता है कि काफ़ी कम टाइम है कि हमें शॉर्ट हैंड भी सीखना, ये सारी चीज़ें हैं, तो उनके लिए, या फिर आप वर्किंग है तो उनके लिए अपने अकॉर्डिंग आप देख लीजिएगा, ठीक है। बाकी आते हैं दूसरे सोर्स पे। अब जो लोग एकदम बिगिनर हैं, ये तो मैंने एक तरह से बोल दिया कि जिन लोगों ने थोड़ा सा कर कुछ कर रखा, नहीं भी कर रखा है तब भी सफिशिएंट है, क्योंकि ये सारी चीज़ें फ्री हैं और फ्री ही रहेंगी यूट्यूब पे। बाकी आप बैच में भी एनरोल कर सकते हैं। अब कुछ लोगों को लगेगा कि बैच का प्रमोशन कर रहे हैं, हाँ भाई बैच का प्रमोशन कर रहे हैं बिकॉज रेलेवेंट है, ऑल इंडिया रैंक 19 बैच सही है, ठीक है, जो SSC GK रिकॉर्डेड बैच है। लेकिन अगर आप इसको भी अफोर्ड नहीं कर सकते, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, आप कोई भी एक रेफरेंस बुक ले लीजिए, कोई भी एक बुक। लेकिन और यहाँ पे ध्यान से सुनिएगा, एक सोर्स मैंने ये बताया, दूसरा या तो कोई भी आप या तो बैच ले सकते हो या फिर आप कोई एक बुक, अगर आपको बैच भी नहीं एनरोल करना है, फिर आपके पास पैसे नहीं, कोई दिक्कत नहीं, कोई एक बुक पकड़ो और इन तीनों में से कोई एक सोर्स पकड़ो, तीनों नहीं अभी पकड़ने हैं, ठीक है, तीनों में से कोई एक चीज़, एक तो ये, या तो ये बैच वर्सेस बुक, इन तीनों में से कोई एक सोर्स पकड़ो और उसको कायदे से करो। फिर आपको इधर उधर स्ट्रैटेजी देखने की ज़रूरत नहीं कि क्या स्ट्रैटेजी होनी चाहिए, या फिर कि और क्या कौन सी बुक लेनी है, या फिर और कौन सा बैच लेना है, या फिर और कौन सी वीडियो, और कुछ नहीं, सिर्फ एक चीज़ को फॉलो करो। बुक में भी जैसे लूसेंट आती है, फिर और भी आती होंगी, मुझे ज़्यादा आइडिया नहीं है बुक्स का, तो आप एक बुक को और अच्छे से कायदे के साथ करो, ठीक है। और रही बात, काफ़ी सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जिनको बैच के डिफरेंस के बारे में काफ़ी पूछते रहते हैं, तो उसको मैं क्लियर कर देता हूँ। ये SSC GK batch 2.0 है, ये SSC GK recorded batch है। पहली और आखिरी बात ये है कि ये सीजीएल के लिए भी है, सीएचएसएल के लिए भी, सीपीओ के लिए भी, स्टेनो के लिए, एमटीएस के लिए, क्योंकि जीके में अगर आपने डिफ्रेंशिएट करना शुरू किया कि ये स्टेनो की जीके, ये सीजीएल की जीके, स्टेनो की जीके, ये एमटीएस की जीके, ठीक है, एमटीएस की जीके नीचे, स्टेनो के ऊपर, स्टेनो की यहाँ पे, सीजीएल के ऊपर, वहीं आप गच्चा खा गए, आप समझ लो, ठीक है, because as such कोई डिफ्रेंसिएशन नहीं होता है और सारे जितने आपको पीवाईक्यूज़ हैं सब आपको लगाने हैं। अब ये उसको करना है कि अगर आप एकदम मतलब बिगिनर या दो लोगों को, या तो आप एकदम बिगिनर हैं तो फिर हो सकता है आप एक बार करके देख लो, ये क्या है, फ्री है, ठीक है, और ये भी हेल्प करती, बहुत हेल्प किया सीजीएल, चाहे टीयर वन हो चाहे सीजीएल मेन से बहुत लोग थे बैच में एनरोल नहीं किए, फ्री में ही आराम से यहाँ से किए और वो आराम से सिलेक्शन ले लिए, ठीक है। लेकिन कुछ लोगों का होता है कि इसमें क्या है, मिक्स्ड क्वेश्चन रहते हैं, ज्योग्राफी का है, फिर पॉलिटी का है, फिर हिस्ट्री का है, फिर साइंस का है, फिर स्टैटिक का है, एंड सो ऑन, इस तरह से यहाँ पे क्वेश्चंस रहते हैं, ठीक है। तो अगर आप उसके साथ कंफर्टेबल नहीं हैं और आपको कोई टॉपिक जैसे क्लियर करना है कि ठीक है चीज़ें तो हो रखी हैं लेकिन पहले तो कहीं से किया था लेकिन टॉपिक क्लियर नहीं है ढंग से, तो आप बैच को प्रेफर कर सकते हैं, बिकॉज यहाँ पे सब कुछ यानी जो अब ये डिफरेंस क्या है इन दोनों में, डिफरेंस ये है कि ये हो चुका है, इसमें पॉलिटी, ज्योग्राफी, हिस्ट्री सारे सब्जेक्ट्स कवर्ड हैं, ठीक है। ये है अभी रनिंग बैच, ठीक है, रनिंग बैच है जिसमें कि अभी सिर्फ क्या हुआ है, पॉलिटी, हिस्ट्री, फिजिक्स ये हो चुका है और और जो आपका ज्योग्राफी है ये अभी चल रहा है, ऑनगोइंग है। क्योंकि आपका एग्जाम अक्टूबर में के टाइम पे होगा रफली, तो मैं आपको प्रेफर करूँगा कि ये बैच में आप एनरोल करिएगा, ठीक है। अगर आपको एनरोल करना है तो जो ऊपर वाला है 2.0, ठीक है, ना कि रिकॉर्डेड में। सेम है दोनों, कोई ऐसा कोई डिफरेंस नहीं है, लेकिन बस मैं अगर प्रेफरेंस के तौर पे अगर आपको बोलूँ, लेकिन आपका ये है कि नहीं तो मुझे तो भाई मुझे इकोनॉमिक्स ही पढ़ना है। वैसे तो पॉलिटी भी हो चुका है, हिस्ट्री भी हो चुका है, ज्योग्राफी चल रहा है अभी कुछ दिनों में ख़त्म ही हो जाएगा, मेन यही तीन बड़े सब्जेक्ट होते हैं, देन इसके बाद इकोनॉमिक्स करेंगे। तो ऐसा सच मुझे नहीं लगता, हाँ आपको ये कि नहीं स्टैटिक जीके से हमें शुरुआत करनी है तो आप जा सकते हैं उसके साथ, ठीक है, ये ये डिफरेंस है। बाकी तो अगर आप बुक से करना चाहते हो तो बुक से भी, लेकिन बुक से ये हो जाता है कि थोड़ा सा मोनोटोनस हो जाता है और आपको नहीं पता है कि कित, कौन सी चीज़ पे कितना फोकस डालना है। बुक में तो लिखा हुआ है तो किस चीज़ पे कौन ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और कौन कम इंपॉर्टेंट है। अगेन इट्स योर चॉइस कि आप किस चीज़ को प्रेफर करते हैं। बाकी मेरा काम था बताना, सो मैंने आपको बता दिया, क्योंकि मतलब टॉपर्स भी हैं <laughs> बैच से और उन्होंने जो चीज़ रिकमेंड करी है तो वो मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ, ठीक है। तो तीन ये सोर्सेज मैंने आपको बताए हैं। और कुछ मतलब कोर्स में अगर कुछ प्रॉब्लम होता है मतलब लेते वक्त या फिर कुछ भी, तो आप ये जो एक व्हाट्सएप नंबर है, ये मेरा नंबर नहीं है, मैं आपको बता दूं, ठीक है। तो कुछ अगर टेक्निकल ग्लिच या फिर कुछ भी आपको पूछना है तो आप इस नंबर पे पूछ सकते हैं। अगेन ये सिर्फ व्हाट्सएप का नंबर है और ये मेरा नंबर नहीं है, ठीक है। अगर कुछ कोर्सेज को लेके आपको कुछ प्रॉब्लम होती है तो ऑलराइट।
बाकी तो मैं आपको यही एडवाइस दूंगा कि आप कुछ भी फॉलो करें, या फिर हो सकता है कि आप मेरे बैच में नहीं, कहीं से आपने बैच ले रखा है पहले से कहीं से भी, ठीक है, और आप उसको कर रहे हैं तो स्टिक विद दैट, लेकिन उसको कायदे से करिए। फिर कायदे से मतलब ये है कि उसको एकदम रिवीजन बहुत इंपॉर्टेंट है, रिवीजन बहुत इंपॉर्टेंट है एंड PYQs भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो जब आप ये बैच कर लेंगे, ठीक है, तो ये मत सोचिए कि जैसे हम बैच कर लेंगे तो हम इसमें लेफ्ट आउट हो जाएंगे, है ना, क्योंकि पार्ट फोर भी आएगा आपका एग्जाम। आपका अगर मैं बात करूँ CGL और स्टेनो, ठीक है, लगे ही हैं साथ साथ अगर देखा जाए तो, है ना, CGL थोड़ा पहले हो जाएगा, उसके बाद स्टेनो, या फिर मतलब ऑलमोस्ट सेम ही है, तो वो पार्ट फोर आएगा, ठीक है। तो ये उनके लिए मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ कि अगर आपकी सारी चीज़ें हो चुकी हैं, पार्ट थ्री आराम से करिए, ठीक है, करते रहिए। एक मैं बोल रहा हूँ कि आपको डेली कुछ तो करेंगे ई के लिए ना, वो आपका कोटा ये कंप्लीट कर देगा, सिंपल, ठीक है। तो आप इसको करते रहिए, फिर कुछ टाइम का ब्रेक मिलेगा, उसमें सारी चीज़ नोट्स को फिर से रिवाइज एंड then part four में फिर से कंटिन्यू हो जाइएगा, ठीक। अगर आपको आपको ये है कि नहीं हम अभी तो हमारे काफ़ी सारे कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है, देन बैच से आप क्लियर करिए। देन जब पार्ट फोर होगा, पार्ट फोर रफली अगर मैं आपको रफली आइडिया दूँ तो मई के फर्स्ट वीक में स्टार्ट हो जाएगा रफली, ठीक है, या फिर अप्रैल लास्ट या फिर मई के फर्स्ट वीक में स्टार्ट हो जाएगा। देन वहाँ से आप पार्ट फोर में स्टार्ट कर सकते हैं, बिकॉज PYQs को ऑल्टरनेटिव नहीं, PYQs तो आपको करने ही पड़ेंगे to know what kind of questions are asked. वैसे तो मैं हर जो लेक्चर है, जो भी चाहे ज्योग्राफी का हो, पॉलिटी का हो, हिस्ट्री का हो, फिजिक्स, जो भी है सारी चीज़ें, कोई ऐसा सिंगल चैप्टर नहीं है या सिंगल टॉपिक नहीं जिस पे मैंने PYQs बैच में ना करवाए हों। ये आप में से, क्योंकि जो बैच की वीडियोज़ होती हैं वो फ्री स्ट्रीम होती हैं, लाइव स्ट्रीम होती हैं, ठीक है, फ्री लाइव स्ट्रीम होती हैं सिक्स थर्टी पी एम पे मंडे टू फ्राइडे। तो अगर आपको जो है कि नहीं बैच भी नहीं है हम एनरोल कर सकते हैं, नहीं है, या फिर हमें तो सिर्फ एक पर्टिकुलर जैसे ज्योग्राफी चल रही है तो ज्योग्राफी पढ़नी है तो आप लाइव आके पढ़ सकते हैं आराम से, ठीक है। बस ये है कि हाँ क्योंकि पेड है तो भाई जिन लोगों ने पे किया है तो उनकी भी थोड़ी रिस्पेक्ट करते हुए जो रिकॉर्डिंग्स होती हैं वो recordings and hand written notes English and Hindi में, जो थोड़ी बहुत क्विजेज होती हैं वो आपको एप्लीकेशन पर मिल जाती हैं। तो ये डिफरेंस है, ठीक है। तो लाइव स्ट्रीम फ्री ही होती है, ये पेड बैचेस की भी सब कुछ ऑलमोस्ट मैंने जितना मैं मुझसे हो सकता है मैंने फ्री ही कर रखा है, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं। और बाकी करंट अफेयर्स का भी, करंट अफेयर्स कोर्स करके आपको दिख जाएगा वहाँ पे, तो वो उसके रिगार्डिंग एक वीडियो बना हुआ है पहले से, मैंने तीन चार दिन पहले अनाउंसमेंट किया था, तो प्लीज़ उसको एक बार आप देख लीजिएगा, ठीक है। चार पाँच दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाया था उस पर, ठीक है, करंट अफेयर्स को लेके। नहीं होगा तो उसका मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। बट अगेन आई रिपीट कि रिविजन आप अच्छे से करिएगा इसमें, जो भी आप सोर्स करें। बाकी तो जो भी आपके डाउट्स होंगे कल आप टेलीग्राम लाइव पे पूछ लीजिएगा, चाहे वो GK को लेकर हो या फिर किसी और सब्जेक्ट को लेकर, इंग्लिश, रीजनिंग, शॉर्ट हैंड, ठीक है। तो क्योंकि इसमें मेन वही आपके पास एडवांटेज, यहाँ पे मेनली वही लोग आते हैं जो भाई जिनका मैथ्स थोड़ा सा वीक होता है, है ना। तो कोई नहीं, बस आप इसमें एक फोकस के साथ, फोकस, कंसिस्टेंसी और डेडिकेशन, इसके साथ अगर आप लगे रहेंगे तो डेफिनेटली एग्जाम क्रैक होगा। और आसान है थोड़ा सा रिलेटिवली अगर मैं बात करूँ CGL से, लेकिन तभी अगर आप फोकस्ड में प्रिपरेशन करते हैं तो।
आई होप मैं कुछ आपकी हेल्प कर पाया हूँ इस वीडियो के थ्रू जीके को समझने में। बाकी तो यहाँ पे अगर आप ये एक्सपेक्ट कर रहे थे कि मैं आपको टॉपिक्स बताऊँ, क्योंकि टॉपिक्स मैं क्या ही बताऊँ कौन सा इंपॉर्टेंट है, बिकॉज अगर आप PYQs देखेंगे तो एज सच बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वगैरह अभी आपको नहीं करना चाहिए। अभी तो मेरे हिसाब से चीज़ें आपको कायदे से करनी चाहिए, इसके बाद PYQs आपको अटैम्प्ट करने चाहिए एंड देन आप खुद ही अब समझ जाएंगे, ठीक है, कि क्या, क्योंकि यहाँ पे जो मैंने चीज़ें करवाई चाहे बैच में हो चाहे यहाँ पे हो, वो एसएससी के लिए ही करवाई हैं, ठीक है, वो, वो PYQs को ध्यान में रखते हुए सारी चीज़ें, ये तो पूरा PYQs और यहाँ पे भी जो मैंने चीज़ें करवाई हैं वो PYQs को ध्यान में रखते हुए चीज़ें करवाई हैं। तो डेफिनेटली आप भी और बैच से ही जैसे मैंने बताया कि अभी चाहे वो स्टेनो हो, ठीक है, ऑल इंडिया रैंक 19 या फिर CGL में लोग 60 प्लस फोड़े हैं, उनको भी मैं टेलीग्राम पे लाइव लूँगा उनके साथ भी, जो CGL मेंस की मैं बात कर रहा हूँ, जहाँ पे लोग 50 प्लस मतलब एक बहुत अच्छा स्कोर कंसिडर किया जाता है, वहाँ पे बैच से लोग 60 प्लस लाएँ, तो definitely it would be worth it. वो आपके पे डिपेंड करता है कि आप उसको कैसे यूटिलाइज़ करते हैं। ये भी बात ट्रू है कि सबके नहीं आ जाएंगे, बिकॉज जो जैसे यूटिलाइज़ करेगा उसको जितने अच्छे से यूटिलाइज़ करेगा, जितनी बार, कितनी number of number of times आप रिविजन करते हैं, वो भी बहुत मैटर करता है प्रिपरेशन में। बट ये है कि बाकी को नहीं आंपर कर देना, बिकॉज मेन 50% तो आपका इंग्लिश ही है स्टेनो में, है कि नहीं। तो जो इंग्लिश वाला है तो जितना आपको मतलब कॉस्ट बेनिफिट रेशियो मिलेगा उसी हिसाब से आपको इनपुट डालना है किसी भी सब्जेक्ट में। जैसे इंग्लिश में आपका पूरा 200 में से 100 नंबर का तो इंग्लिश ही है, तो इंग्लिश पे फोकस बनाते हुए, बट जीके क्या है कि जीके की वजह से जितने भी, चाहे मैंने ऑल इंडिया रैंक 19 से बात की, 54 से 57 से, ठीक है, जितने भी जित, मैंने बात की है, ठीक है, तो उन्होंने ये बोला कि अभी जीके की वजह से सिलेक्शन नहीं हो रहा था, पहले 5-10 नंबर आ रहे थे, 15 नंबर आ रहे थे, 15 से बढ़ ही नहीं रहे थे, ऑल इंडिया रैंक 19 तीन अटैम्प्ट दिए, ठीक है, पिछले 3 अटैम्प्ट दिए, तीनों में 15 नंबर आए, ठीक है, एंड अभी आई थिंक कुछ 28 समथिंग ऐसा कुछ मार्क्स आया, ठीक है। तो वो 30 प्लस आप अचीव कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए क्या करना है मैंने आपको बता दिया है। बाकी अगर आपको कोई डाउट है तो प्लीज़ कमेंट में ड्रॉप कर दीजिएगा। बाकी मिलते हैं कल संडे को ParmarSSC टेलीग्राम पे ये लाइव होने वाला है, जिन लोगों को नहीं पता उसका लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो ParmarSSC टेलीग्राम को ज्वाइन करके यहाँ तो मॉर्निंग क्विजेज में रेगुलर हो जाइए, और जो कल टेलीग्राम का लाइव होगा 9 PM पे होगा संडे को, ठीक है, कल यानी कि काफ़ी लोग हो सकता है कि परसों भी इस वीडियो को देखें, तो मैं बता दूं कि ये लाइव जो है 11 फेब को होगा, 11 फेब को 9 PM पे ParmarSSC टेलीग्राम पे। और इसकी मैं कोशिश करूँगा रिकॉर्डिंग भी अवेलेबल करवा दूँ, तो उसको भी आप बाद में सुन सकते हैं, अगर कुछ, कुछ लोग हो सकता है कि बाद में इस वीडियो को देखें तो। ऑलराइट, चलिए, थैंक यू।